हेलो बच्चों, मेरा नाम है ARUN TIWARI, आपका बायोलॉजी मेंटर। हम लोग लास्ट क्लास में sexual reproduction in flowering plant का लेक्चर नंबर सिक्स पढ़े हुए थे ना। आज लेक्चर सेवन स्टार्ट करने जा रहा हूँ। इसमें हमने लास्ट क्लास में पॉलिनेशन को, को पूरा डिटेल पढ़ लिए थे। उसके बाद हमने पढ़ा था, I hope कि सभी लोग आ गए होंगे। आज थोड़ा क्लास पाँच मिनट लेट हुआ। Good evening everyone. Rashmi, Aishwarya, Abhi, Rajendra, Kushagra, Zeba, Ankit, Rachna, Sakshi, Suman. Aishwarya से बात मत करो साक्षी। तो मैं हूं आपका biology mentor ARUN TIWARI, director L1coaching and head of department of biology. Last class में हम लोगों ने बच्चों sexual reproduction in flowering plant पढ़ा था, उसका लेक्चर नंबर सिक्स पढ़ा था ना। तो आज हम लोग उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। पॉलिनेशन कल हमने पढ़ा था, उसको एक बार रिवाइज करते हुए आगे बढ़ते हैं। फिर आज मैं पढ़ूंगा, हम लोग पढ़ेंगे पॉलिनेशन होने के बाद के जो प्रोसीजर होता है उसको पढ़ेंगे, उसके बाद क्वेश्चंस करेंगे आज कुछ। पॉलिनेशन हमने बताया था कि transfer of pollen grain from anther lobe to the stigma of same flower और different flower of same plant या different flower और different plant of same species. फिर हमने बताया था पॉलिनेशन तीन तरह के होते हैं, ऑटोगैमी, जिटेनोगैमी और जीनोगैमी। ऑटोगैमी को सेल्फ पॉलिनेशन बोलते हैं, जब कहते हैं ट्रांसफर ऑफ, अगर उसी फ्लावर का पॉलन ग्रेन उसी फ्लावर के स्टिग्मा पर जाता है तो उसको हम क्या नाम देते हैं, ऑटोगैमी। अगर उसी प्लांट के किसी और फ्लावर पर जाता है तो उसको बोलते हैं जिटेनोगैमी, और दूसरे प्लांट के फ्लावर पर जाता है तो उसको बोलते हैं xenogamy. Xenogamy is purely cross pollination, autogamy is purely self pollination. Geitonogamy के बारे में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्या, लोगों का अपना अपना मत है। जेनेटिक्स का जो जानकार बंदा है वो कहता है कि यह सेल्फ पॉलिनेशन है, और जो इकोलॉजी का जानकार है वो बोलता है क्रॉस पॉलिनेशन है। इसलिए न जेनेटिक्स के हिसाब से उसका डेफिनेशन बोलते हैं, न तो इकोलॉजी के हिसाब से बोलते हैं। तो अलग से एक कैटेगरी बनाई गई जिटेनोगैमी, ठीक है। तो तीन हुआ, ऑटोगैमी, जिटेनोगैमी और एलोगैमी। इसके बाद नेक्स्ट हम लोगों को पढ़ना था एडाप्टेशन फॉर सेल्फ पॉलिनेशन। उसमें तीन हम लोगों ने पढ़ा था एडाप्टेशन फॉर सेल्फ पॉलिनेशन में। पहला था बाइसेक्सुअलिटी, अगर दोनों सेक्स आर्गन होना चाहिए एक फ्लावर में। दूसरा था homogamy, both sex organ mature at same time, homogamy. और क्लिस्टोगैमी लास्ट में था। हमने कहा था कि अगर एक ही फ्लावर का, एक ही फ्लावर के सॉरी क्लोज अगर फ्लावर है, मतलब कोई और बाहर से पॉलन ग्रेन के आने की संभावना नहीं है, तो उसको हम नाम देते हैं क्लिस्टोगैमी। फिर इसके बाद हमने बताया था एडाप्टेशन फॉर क्रॉस पॉलिनेशन। इसमें पांच तरह के एडाप्टेशन थे। पहला था यूनिसेक्सुअलिटी, यूनिसेक्सुअलिटी को ही डाइक्लाइनी बोलते हैं। तीसरा था डाइकोगैमी, डाइकोगैमी मतलब होता है bisexual flower present but both sex are mature at different type. तो अगर एंड्रोसियम पहले मेच्योर होता है उसको प्रोटेंड्री बोलते हैं, अगर गाइनोसियम पहले मेच्योर होता है उसको प्रोटोगाइनी बोलते हैं। तो प्रोटेंड्रस कंडीशन हो चाहे प्रोटोगाइनस कंडीशन। नेक्स्ट उसके बाद हमने बताया था herkogamy, any physical barrier present between androecium and gynoecium, any physical barrier present between androecium and gynoecium को उसको हर्कोगैमी बोलते हैं, जैसे कैलोट्रॉपिस में होता है, सनफ्लावर में होता है। उसके बाद सेल्फ स्टेरिलिटी मैंने बताया था, अपना ही फ्लावर का पॉलन ग्रेन अपने फ्लावर के स्टिग्मा पर जर्मिनेट नहीं करता, उसको सेल्फ स्टेरिलिटी बोलते हैं। और उसके बाद हमने बताया था लास्ट था heterostyly, different type of flower present on the basis of length of style. Pollination मान ली हो जाए, पॉलिनेशन के लिए क्रॉस पॉलिनेशन जहां होता है वहां पॉलिनेटिंग एजेंट की जरूरत होती है। और जो पॉलिनेटिंग एजेंट होते हैं वह दो कैटेगरी में होते हैं, एबायोटिक एजेंट और बायोटिक एजेंट। जो एबायोटिक एजेंट होता है उसको हम वो, उसमें दो कैटेगरी आते, दो लोग आते हैं, दो, सॉरी दो फैक्टर आते हैं, एयर और वाटर। एयर के द्वारा पॉलिनेशन होता है तो एनिमोफिली, और वाटर के द्वारा पॉलिनेशन होता है तो हाइड्रोफिली। एनिमोफिलस फ्लावर जो होते हैं उनका जो पॉलन ग्रेन होता है वो लाइट वेट होते हैं, हाई मोर नंबर में होते हैं, ज़्यादा नंबर में होते हैं, और एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में क्योंकि लॉस होता है इसलिए नंबर संख्या संख्या ज़्यादा होती है। और फिदरी स्टिग्मा होता है, मतलब ऐसा स्टिग्मा होता है पंखे की तरह कि उसमें पॉलन ग्रेन आकर अटक जाता है, फिदरी स्टिग्मा होता है एनिमोफिलस फ्लावर में। मोस्ट ज़्यादातर टेरेस्ट्रियल प्लांट में एनोफिली, एनिमोफिली ही होता है। हाइड्रोफिली था कहते हैं पॉलिनेशन अगर होता है और वाटर के द्वारा पॉलिनेशन होता है तो उसको बोलते हैं हाइड्रोफिली। हाइड्रोफिली दो तरह का था, अगर वाटर के लेवल पर होता है तो ईपी हाइड्रोफिली, वाटर के अंदर होता है तो हाइपो हाइड्रोफिली। जो ईपी हाइड्रोफिली होता है वह होता है वेलिसनेरिया में, और हाइपो हाइड्रोफिली होता है जोस्टेरा मेराइना में, सिरेटोफिलम में। इसके बाद था बायोटिक एजेंट। बायोटिक एजेंट में कई नाम हमने बताया था। इंसेक्ट द्वारा पॉलिनेशन होता है टेमोफिली, एंटेमोफिली, बर्ड के द्वारा पॉलिनेशन होता है तो ऑर्निथोफिली, अगर बैट के द्वारा पॉलिनेशन होता है पॉलिनेशन होता है चिरेप्टेरोफिली, और अगर बैट के द्वारा हो गया, हाँ मैं स्नेल के द्वारा या स्लग से या स्नेल के द्वारा होता है तो मैलेकोफिली होता है। हमने तीन इंटेमोफिली, स्पेशल इंटेमोफिली का नाम बताया था। पहला था पहला था पहला था लीवर मैकेनिज्म या turn pipe mechanism. Lever mechanism या टर्न पाइप मैकेनिज्म होता है ऑसिमम या ल्यूकस एस्पेरा में। दूसरा होता है दूसरा था door trap mechanism, door trap mechanism present in ficus and fly trap mechanism, fly trap mechanism present in Aristolochia. इतनी चीजें हमने क्लास क्लास में पढ़ी थी बच्चों, आज उसके आगे हम लोग पढ़ेंगे। मान लो पॉलिनेशन हो गया ना, मान लीजिए पॉलिनेशन हो गया, पॉलिनेशन होने के बाद जो पॉलन ग्रेन होता है वो स्टिग्मा के ऊपर होता आता है। ध्यान सुनिएगा सभी लोग, स्टिग्मा के ऊपर आ जाने का मतलब ये नहीं होता कि फर्टिलाइजेशन हो गया। पॉलिनेशन होने के जरूरी नहीं कि पॉलिनेशन हो गया तो फर्टिलाइज काम खत्म, अभी शुरू हुआ है। पॉलिनेशन का मतलब होता है पॉलन ग्रेन के ऊपर, पॉलन ग्रेन के ऊपर अगर पॉलन ग्रेन सॉरी स्टिग्मा के ऊपर पॉलन ग्रेन आ गया तो उसी को हम क्या नाम देते हैं, पॉलिनेशन। मतलब जैसे मान लो स्टिग्मा है, बातचीत नहीं, ध्यान ध्यान दीजिए सभी लोग। जैसे मान लो स्टिग्मा है, ये मान लीजिए स्टाइल है, इसका बेस है, ये स्टिग्मा है। अब यहां पर पॉलन ग्रेन आ गया, यहां पर क्या आ गया, पॉलन ग्रेन आ गया, पॉलन ग्रेन, ये पॉलन ग्रेन है, क्या है, पॉलन ग्रेन, और ये स्टाइल है, ये स्टाइल है, ये पॉलन ग्रेन है, और जो स्टाइल है ये, ये पॉलन ग्रेन है, ठीक। पॉलन ग्रेन यहां आने के बाद क्या होगा, अब तीन स्टेज होता है। पॉलन ग्रेन के <clears throat> pollen grain जब यहां पर आ जाता है तो उसके आगे का जो स्टेज होता है वो ये होता है कि पहले तो पॉलन ग्रेन यहां पर डिवाइड करेगा, पॉलन ग्रेन डिवाइड करेगा तो क्या बनाएगा, पॉलन ट्यूब बनाएगा। जैसे पॉलन ग्रेन है, पॉलन ग्रेन डिवाइड किया तो ये इसका एक्साइन हो गया, ये क्या है, पॉलन ट्यूब हो गया, ये पॉलन ग्रेन है, ये पॉलन ट्यूब हुआ, देखो ना पॉलन ट्यूब हुआ। इसमें तीन न्यूक्लियस दिख रहे हैं आपको, कितने न्यूक्लियस, तीन न्यूक्लियस। सबसे पहला वाला न्यूक्लियस जो है उसको ट्यूब न्यूक्लियस बोलते हैं, पॉलन ट्यूब का न्यूक्लियस है। और बाकी जो दो हैं, बाकी जो दो हैं, ए है, ए और ए, इन दोनों को बोलते हैं मेल गैमेट। क्या बोलते हैं, मेल गैमेट, मेल गैमेट। ये दोनों क्या है, मेल गैमेट, और ये क्या है, ट्यूब न्यूक्लियस। अब यहां पर डिवाइड करें, यहां पर आएगा, ठीक है। अब कैसे आएगा इसी का हम लोग पढ़ेंगे कि पॉलन ट्यूब यहां तक पहुंचेगा कैसे। तो यहां पहुंचने का तीन रास्ता है बच्चों। पहला रास्ता क्या है, पहला रास्ता क्या है, पहला रास्ता है एंट्री, देखिए ऊपर लिखा है entry of pollen tube in style. <clears throat> क्या क्या है? Entry of pollen tube in style, entry of pollen tube in style, entry of pollen tube in style. कैसे होता है भैया पॉलन ट्यूब स्टाइल? मतलब ये स्टाइल है, स्टाइल मतलब जो आप जानते हो वो स्टाइल नहीं, ये वाला स्टाइल, ये जो सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर है इसको स्टाइल बोलते हैं, ये स्टाइल है। अब स्टाइल दो तरह के होते हैं बच्चों, एक का नाम है सॉलिड स्टाइल और दूसरे का नाम है हालो स्टाइल। दो तरह के स्टाइल होते हैं, सॉलिड स्टाइल और हालो स्टाइल। जो सॉलिड स्टाइल है, ये, ये सॉलिड स्टाइल मान लीजिए हो गया, ये सॉलिड स्टाइल है, इसका ट्रांसवर्स सेक्शन काट देते हैं ऐसे। ट्रांसवर्स सेक्शन जब काटते हैं तो अंदर इसके इस तरह का स्ट्रक्चर दिखेगा, ये ऐसे इस तरह से। और यहां सेंटर में सॉलिड स्टाइल किसमें होता है मालूम है? डाइकॉट में होता है। पहले लिखते चलिएगा भाई सब लोग। और यहां सेंटर में कुछ अलग टिश्यू होते हैं, ये जो ब्लू कलर का मैं दिखा रहा हूं, ये कुछ अलग टिश्यू होते हैं। इस अलग टिश्यू को बोलते हैं ट्रांसमिटिंग टिश्यू। बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार मेडिकल के एग्जाम में आ चुके हैं। ट्रांसमिटिंग टिश्यू, ट्रांसमिटिंग टिश्यू बोलते हैं। तो जो सेंटर में है इसको क्या बोलते हैं? ट्रांसमिटिंग टिश्यू, ट्रांसमिटिंग टिश्यू। और ये सॉलिड स्टाइल का जो ट्रांसमिटिंग टिश्यू होता है उसके बीच बीच में, उसके बीच बीच में जो खाली जगह रहता है वहां से, वहां से स्टाइल सॉरी पॉलन ट्यूब धीरे धीरे नीचे की तरफ जाता है। ये जो ट्रांसमिटिंग टिश्यू होता है उसी, उसी ट्रांसमिटिंग टिश्यू के सेल के बीच में बच्चों जो जगह होता है ना, वहीं से पॉलन ट्यूब ऐसे अंदर अंदर धीरे धीरे घुसता है सॉलिड स्टाइल में। तो सॉलिड स्टाइल किसमें होता है? डाइकॉट में। कोई पूछेगा ट्रांसमिटिंग टिश्यू किसमें होता है तो क्या बताओगे? डाइकॉट में। ट्रांसमिटिंग टिश्यू किसमें होता है? डाइकॉट में, डाइकॉट में, डाइकॉट में। क्लियर? क्लियर हुआ ना? ट्रांसमिटिंग टिश्यू ये है, डाइकॉट में होता है। नेक्स्ट, हालो स्टाइल। हालो माने खोखला होगा एकदम, हालो स्टाइल, हालो स्टाइल। जो हालो स्टाइल होता है ना, ये जो हालो स्टाइल होता है, हालो स्टाइल, ये हालो स्टाइल जैसे इसे है स्टाइल, हालो स्टाइल, ये ट्रांसवर्स सेक्शन काटा गया तो यहां से देखो, ये देखो, यहां से पॉलन ट्यूब जो है ये एक दीवार से, जो पॉलन ट्यूब है स्टाइल के दीवार से इसे अपने आप को अटैच कर लेता है, उसी के सहारे नीचे की तरफ आता है।
ये दीवार से इसी से अटैच होकर नीचे की तरफ आता है, हालो स्टाइल इसी अटैच होकर नीचे की तरफ आता है। जो इस दीवार पर जो टिश्यू होते हैं, इस दीवार पर, इस दीवार पर जो टिश्यू होते हैं इसको बोलते हैं सिक्रीटरी सेल। क्या बोलते हैं? Secretory cell. Secretory cell तो कहते हैं जो, जो हालो स्टाइल होता है उसके दीवार पर सिक्रीटरी सेल होते हैं, उसी सिक्रीटरी सेल के सहारे पॉलन ट्यूब नीचे की तरफ आते हैं। तो सिक्रीटरी सेल किसमें होता है? हालो स्टाइल में। सिक्रीटरी सेल किसमें होता है? हालो स्टाइल में, हालो स्टाइल में, hollow style. Secretory cell hollow style में होता है। और hollow style is a characteristic feature of, बच्चों हालो स्टाइल किसमें होता है? मोनोकॉट में। तो ट्रांसमिटिंग टिश्यू क्वेश्चन आता है, ट्रांसमिटिंग टिश्यू किसमें होता है? Transmitting tissue present in solid style and, uh, hollow style present in monocot, and in monocot, uh, in the wall of style secretory cell present, secretory cell present होता है, उसी के सहारे नीचे आता है। ये हुआ बच्चों entry of pollen tube in style. तो दो तरह का स्टाइल पढ़े, सॉलिड स्टाइल और हालो स्टाइल। नेक्स्ट, अब अगला है कि स्टाइल के अंदर तो मान लीजिए आ गया, स्टाइल से होते हुए पॉलन ट्यूब नीचे आ गया। अब नीचे आने के बाद उसको क्या मिलेगा? ओव्यूल मिलेगा। क्या मिलेगा? ओव्यूल। तो ओव्यूल के अंदर अब पॉलन ट्यूब इंटर करेगा। ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक तो यहां पर है ना यार, ये एम्ब्रियो सैक है, ये एम्ब्रियो सैक है, ठीक। तो अब इसके अंदर पॉलन ट्यूब को आना है, इसके अंदर, इसके अंदर पॉलन ट्यूब को आना है। तो इस ओव्यूल के अंदर देखो यहां लिखा है entry of pollen tube in ovule. Ovule के अंदर आने का तीन रास्ता हो सकता है। पॉलन ट्यूब इस माइक्रोपाइल से होकर आए। अगर माइक्रोपाइल से आता है, देखो ये आराम से सीधे से माइक्रोपाइल से होकर आता है तो इसको पोरोगैमी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Porogamy, P O R O, porogamy बोलते हैं। Pollen tube enter in, pollen tube enter in ovule through micropyle. Micropyle के थ्रू अगर पॉलन ट्यूब इंटर करता है ओव्यूल के अंदर तो इसको बोलते हैं porogamy, P O R O, porogamy. And this is most common way of entry of pollen tube in ovule. Ovule के अंदर पॉलन ट्यूब के घुसने का, इंटर करने का एक सबसे, सबसे सुरक्षित तरीका है पोरोगैमी, सबसे सुरक्षित तरीका है। तो पोरोगैमी क्या होता है? Entry of pollen tube in ovule through micropyle. Micropyle के थ्रू पॉलन ट्यूब जब इंटर करता है तो इसको क्या नाम देते हैं? पोरोगैमी। ये जो पोरोगैमी होता है ये सबसे ज्या-, ज्यादातर एंजियोस्पर्म में मा-, यही होता है। यहां पर पॉलन ट्यूब किधर से घुसता है, याद रखिएगा, कहां से? माइक्रोपाइल से।
अगला है mesogamy. Pollen tube enter in ovule through integument. ये इंटेगुमेंट को तोड़कर जब पॉलन ट्यूब इंटर करता है, इंटेगुमेंट के थ्रू अगर पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर इंटर करता है तो इसको मीजोगैमी बोलते हैं। तो प-, लिखते चलो भाई, pollen tube enter in ovule through integument, pollen tube enter in ovule through integument. जब पॉलन ट्यूब, अ, ओव्यूल के अंदर इंटेगुमेंट के थ्रू इंटर करता है तो इसको क्या नाम देते हैं? मीजोगैमी। क्या नाम देते हैं बच्चों? मीजोगैमी बोलते हैं, मीजोगैमी। तो जो मीजोगैमी होता है वो ये होता है। और इसके बाद मीजोगैमी में कहते हैं कि, अ, यह पाया किसमें जाता है, इसका एग्जाम्पल लिखना पड़ेगा आपको। यह होता है कुकुरबिट्स में। किसमें होता है? कुकुरबिट्स में, कुकरबिट्स में होता है। ये सबसे कॉमन मीजोगैमी किसमें होता है? कुकरबिट्स में। अगला है chalazogamy. Pollen tube enter in pollen tube enter in ovule through chalaza. Chalaza मतलब जहां से इंटेगुमेंट निकलता है ना उसको चलाजा बोलते हैं, ये चलाजा है। अगर पॉलन ट्यूब चलाजा से इंटर कर रहा है तो इसको क्या बोलेंगे? चलाजोगैमी। तो pollen tube enter in ovule through chalaza, तो चलाजा से अगर इंटर करता है चलाजोगैमी बोलता है। इसका एग्जाम्पल है केजुराइना। ये तीन हुआ बच्चों पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर entry of pollen tube in ovule, ovule के अंदर जाने का तीन रास्ता कौन कौन? या तो माइक्रोपाइल के थ्रू जाए, हालांकि ज्यादातर माइक्रोपाइल के थ्रू ही जाता है, या तो माइक्रोपाइल के थ्रू जाए उसको पोरोगैमी बोलते हैं, इंटेगुमेंट के थ्रू जाता है तो मीजोगैमी बोलते हैं, और चलाजा के थ्रू जाता है तो उसको चलाजोगैमी बोलते हैं, चलाजोगैमी बोलते हैं, चलाजोगैमी बोलते हैं। चलाजोगैमी जो होता है वो केजुराइना। सबसे कॉमन कौन सा होता है? पोरोगैमी। सबसे कॉमन कौन सा होता है? पोरोगैमी। सबसे कॉमन कौन सा होता है? पोरोगैमी, पोरोगैमी। समझ में आ रहा है ना? आप सभी लोग बहुत शांत से सुन रहे हो, समझ में आ रहा है? यस बोलोगे तब हम आगे बढ़ेंगे। रिस्पॉन्स करो भाई। क्लियर, दलवीर सिंह बोले हैं क्लियर सर। तो पॉलिनेशन के बाद दो स्थिति मैंने बताया ना, तो एक तो हुआ कि स्टाइल के अंदर कैसे आएगा, स्टाइल दो तरह का, सॉलिड स्टाइल और हॉलो स्टाइल। और फिर मैंने बताया कि जो ओव्यूल होता है वो तीन तरह का होता है, पोरोगैमी, मीजोगैमी और चलाजोगैमी। अगर इंटेगुमेंट के थ्रू, सॉरी, अगर माइक्रोपाइल से थ्रू आता है तो पोरोगैमी, चलाजा से आता है चलाजोगैमी, और अगर इंटेगुमेंट को तोड़ कर आता है तो इसको बोलते हैं मीजोगैमी, मीजोगैमी। तो सबसे कॉमन कौन सा होता है? पोरोगैमी, माइक्रोपाइल के थ्रू आता है। और चलाजा से आता है तो क्या बोलते हैं? चलाजोगैमी। और माइक्रोपाइल के थ्रू आता है तो पोरोगैमी। ठीक, ओके।
चलो अब मान लो पॉलन ट्यूब कहां तक पहुंच गया, ओव्यूल तक पहुंच गया। अब आएगा entry of pollen tube in embryo sac, last सबसे ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स, सबसे important step, entry of pollen tube in embryo sac, entry of pollen tube in embryo sac, entry of pollen tube in embryo sac, embryo sac, entry of pollen tube in embryo sac. अब देखो चाहे कोई भी, कोई भी, अ, अ, तरीका हो ओव्यूल के अंदर, सॉरी, कोई भी तरीके से पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर इंटर करे, चाहे पोरोगैमी से जाए, चाहे मीजोगैमी से जाए, चला, चाहे चालाजोगैमी से जाए, किसी भी तरीके से अंदर जाए, अंदर जाने के बाद उसको देखिए मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूं, यह है ओव्यूल और ये उसका है एम्ब्रियो सैक। एम्ब्रियो सैक के अंदर ये सिनर्जिड है, बीच वाला एग सेल है ब्लू कलर वाला, और ये सिनर्जिड है। तो दो सिनर्जिड हैं, ये एग सेल है, ये क्या है, एग सेल, एग सेल। और तीन एंटीपोडल सेल यहां पर हैं, ये तीन है, ध्यान से समझिए, इसी से ज्यादा क्वेश्चन पूछता है। और यही लास्ट है हम लोग का आज क्लास का, इसके बाद क्वेश्चन करेंगे हम लोग, इसी पूरा कहानी है भाई। ये देखिए यह है, अब ये, ये ओव्यूल है ना, ओव्यूल है, ये ओव्यूल है, तो यह ओव्यूल है, इसका ऐसे इंटेगुमेंट होगा। अब पॉलन ट्यूब अंदर इंटर करेगा, तो पॉलन ट्यूब को कैसे पॉलन ट्यूब इंटर करेगा, कहां से, जहां देखो पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर इंटर करते करते, चाहे माइक्रोपाइल से घुसा हो, चाहे इंटेगुमेंट को घुसा हो, और चाहे, अ, चलाजा से घुसा हो, चाहे किधर से भी घुसा हो, लेकिन उसको अंदर, इसके अंदर तो इंटर उधर से ही करेगा जहां पर सिनर्जिड होता है, क्योंकि सिनर्जिड के बगल ही एग होता है, ये एग है और ये सिनर्जिड है। कहते हैं कि यहां तक जाते जाते इतना काम होते होते जो एंटीपोडल सेल होता है वो पूरी तरह से डिजनरेट कर जाता है। एंटीपोडल सेल पूरी तरह से क्या हो जाता है, डीजनरेट कर जाता है, एंटीपोडल सेल डीजनरेट कर जाता है।
एंटीपोडल सेल पूरी तरह से डिजनरेट कर जाता है। दो पोलर न्यूक्लियाई होते हैं और दो, दो सिनर्जिड होते हैं, दो सिनर्जिड से एक डिजनरेट कर जाता है और दूसरा डिजनरेट हो रहा होता है, और पॉलन ट्यूब यहीं से इंटर करता है। देखो पॉलन ट्यूब इंटर आया, ये पॉलन ट्यूब है, इसमें तीन न्यूक्लियस है, और यहीं पर जो सिनर्जिड है, जो डिजनरेटिंग सिनर्जिड है, वहीं पर आने के बाद पॉलन ट्यूब यहीं बस्ट कर जाता है। और जब पॉलन ट्यूब यहां फटता है तो दो न्यूक्लियस पॉलन ट्यूब से निकलता है, एक न्यूक्लियस जाकर पोलर न्यूक्लियाई को फ्यूज कर देता है तो बनाता है primary endosperm nucleus, primary PEN, primary endosperm nucleus. और दूसरा मेल गैमीट जो होता है वो एग सेल से फ्यूज करता है तो बनाता है जाइगोट। समझ में आया? फिर बहुत सिंपल है। कहते हैं pollen tube enter in embryo sac. Pollen tube embryo sac के अंदर कहां से इंटर करता है, तो आप बोलिएगा थ्रो डीजनरेटिंग सिनर्जिड। जो सिनर्जिड डीजनरेट हो रहा होता है वहीं से पॉलन ट्यूब अंदर इंटर करता है और सिनर्जिड के अंदर आने के बाद वो बस्ट करता है। जब पॉलन ट्यूब बस्ट करता है तो दो न्यूक्लियस, तीन न्यूक्लियस होता है। जब पॉलन ट्यूब ही नहीं रहा तो ट्यूब का न्यूक्लियस भी खत्म हो जाता है। दो मेल गैमीट रिलीज होते हैं सेंट्रल सेल में, इसको सेंट्रल सेल बोलते हैं बड़े वाले को। और दोनों मेल गैमीट में से एक मेल गैमीट एग सेल से जाकर फ्यूज करता है, और एक सेल से जब वो फ्यूज करता है तो उसको सिंगैमी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिंगैमी बोलते हैं। और उसको हम बोलते हैं सिंगैमी होने के बाद जाइगोट बनता है। दूसरा मेल गैमीट जो होता है वह पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करता है और बनाता है प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस। इसका मतलब ये जो प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस होता है क्या हो जाता है? ट्रिप्लॉयड। और जाइगोट जो होता है वो क्या हो जाता है? डिप्लॉयड। जाइगोट क्या हो जाता है? डिप्लॉयड, डिप्लॉयड। और क्योंकि two male gamete fuse with two different nuclei, that's why this phenomena is known as double fertilization, and double fertilization is characteristic feature of angiosperm. Angiosperm का बच्चों कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। यहां दो मेल गैमीट है लेकिन जाइगोट एक ही बनता है। दो मेल गैमीट होते हैं, दोनों मेल गैमीट फ्यूज करते हैं, लेकिन जाइगोट एक ही मिलता है। क्यों? क्योंकि दूसरा जाइगोट कहां चला जाता है? इंडोस्पर्म के फॉर्मेशन में। कहोगे सर उसकी क्या जरूरत है? अरे भैया जरूरत है। जाइगोट का फर्दर जब डेवलपमेंट होगा, एम्ब्रियो डेवलपमेंट, तो उसमें तो भोजन चाहिए ना भाई। भोजन के बिना कैसे होगा? तो भोजन कौन प्रोवाइड करता है? इंडोस्पर्म डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। I hope कि क्लियर हुआ होगा, बड़ा मेहनत से मैं बताया आपको, समझ में आया? सभी बच्चा बच्चा बोलो, सभी बच्चे बोलो, प्यारे प्यारे बच्चों, बहुत अच्छे हैं आप लोग। इस पेंडेमिक में, कोरोना महामारी में आप लोग पढ़ रहे हैं, बहुत बड़ी बात है अपने आप में।
क्लियर हुआ? जल्दी से रिस्पॉन्स करो। ओके, अच्छा एक, एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहूंगा, देखता हूं कितने लोग बोलते हो। मधु सिंह करें डबल और ट्रिपल वंस मोर सर। अच्छा ठीक है, हमने कहा बच्चों देखो ध्यान से सुनो, पॉलन ट्यूब अंदर आया एम्ब्रियो सैक के अंदर, पॉलन ट्यूब बस्ट किया, पॉलन ट्यूब जब बस्ट करता है, पॉलन ट्यूब जब बस्ट, पॉलन ट्यूब जब फटता है तो दो मेल गैमेट निकलते हैं। दो मेल गैमेट में से एक मेल गैमेट जो होता है वह कहां से फ्यूज कर जाता है, जो एग सेल होता है उससे फ्यूज करता है। जब एग सेल से यह, यह मेल गैमेट फ्यूज करता है उस फिनोमिना को सिंगैमी बोलते हैं। और सिंगैमी के बाद क्या बनता है, जाइगोट बनता है, वही बाद में एम्ब्रियो में बनेगा। और दूसरा मेल गैमेट जो होता है वह पोलर न्यूक्लियाई, दो न्यूक्लियस जो होते हैं एम्ब्रियो सैक के सेंटर में, उससे फ्यूज करते हैं और उससे उसके फ्यूजन से उसको उसके फ्यूजन को ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं। क्यों? क्योंकि तीन न्यूक्लियस फ्यूज करते हैं ना, एक मेल गैमेट का, दो, दो एम्ब्रियो सैक का। तो दो एम्ब्रियो सैक का न्यूक्लियस और एक मेल गैमेट का फ्यूजन, न्यूक्लियस फ्यूज करता है तो उसको बोलते हैं ट्रिपल फ्यूजन। क्या बोलते हैं? Triple fusion. तो ट्रिपल फ्यूजन जो होता है उसे प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस बनता है। क्या बनता है? Primary endosperm nucleus, PEN, primary endosperm nucleus. क्योंकि दो मेल गैमीट हैं, दोनों मेल गैमीट अलग-अलग न्यूक्लियाई से फ्यूज करते हैं, इसलिए इसको डबल फर्टिलाइजेशन कहते हैं। And double fertilization is characteristic feature of angiosperm. अब क्लियर हुआ मधु? सिंगैमी भी मैंने बता दिया, डबल फर्टिलाइजेशन भी बता दिया, ट्रिपल फ्यूजन भी। सिंगैमी का मतलब मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन को सिंगैमी बोलते हैं। पोलर न्यूक्लियाई का मेल गैमीट के फ्यूजन को ट्रिपल फ्यूजन बोलते हैं। और दो मेल गैमीट, एक मेल गैमीट एक सेल से फ्यूज करता है, दूसरा male gamete polar nuclei fuse करता है, इसको हम नाम देते हैं डबल फर्टिलाइजेशन। ओके, एक क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूं कि एक मेल प्लांट है, मेल प्लांट, मेल प्लांट, देखता हूं कितने लोग आंसर देते हैं। मेल प्लांट जो है, मेल प्लांट है, ली, उसके लीफ में, लीफ में क्रोमोसोम नंबर 24 है। लीफ में, मेल प्लांट के लीफ में क्रोमोसोम नंबर कितना है? 24। फीमेल प्लांट है, उसके रूट में, उसके फीमेल प्लांट के रूट में क्रोमोसोम जो है, क्रोमोसोम का नंबर वो 12 है, 12 है। फाइंड आउट, फाइंड आउट, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। Number of, find out, find out number of chromosome in पहला एम्ब्रियो, सॉरी जाइगोट लिखता हूं ज्यादा, क्रोमोसोम इन फर्स्ट जाइगोट में कितना क्रोमोसोम होगा, सेकेंड इंडोस्पर्म में कितना क्रोमोसोम होगा, थर्ड सिनर्जिड में कितना क्रोमोसोम होगा, सिनर्जिड में, फोर पॉलन ग्रेन में कितना होगा। चलिए आपको आंसर कैसे देना है, 1 2 3 4 का नंबर लिखकर आप क्रोमोसोम नंबर बताइए मुझे। क्वेश्चन समझ में आया? जल्दी से जल्दी से जल्दी से फटाक से बताओ। मेल प्लांट है उसमें क्रोमोसोम की संख्या दिया है 24, फीमेल प्लांट है उसमें क्रोमोसोम की संख्या दिया है 12, तो जाइगोट में कितना होगा? पहले पहला वाला बता दो जल्दी से। अनुराग त्रिपाठी, आप, आप अपना काम करें, आप क्लास कर रहे हैं तो क्लास करें।
हो गया? बिल्कुल बिल्कुल अनुराग जी, मैं आपको कुछ बोल नहीं रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि उसके चक्कर में आप पढ़ाई करिए। अरे जिनको अच्छा लगेगा वो लाइक करेंगे, जिनको नहीं अच्छा लगेगा नहीं करेंगे, छोड़िए उसमें। अब मैं समझ रहा हूं आप मेरा मदद कर रहे हैं, मैं आपको डांट भी नहीं रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि उसके चक्कर में पढ़ाई आप करिए, आंसर दीजिए। मेरे कहने का वो मतलब नहीं था बेटा। चलिए, जाइगोट में क्या होगा, इसमें इसमें इसका हेप्लॉइड कितना होगा बारह, और इसका हेप्लॉइड कितना होगा सिक्स। तो जाइगोट में एक मेल, मेल गैमीट आएगा, फीमेल गैमीट आएगा, तो होगा बारह और सिक्स कितना हुआ अट्ठारह। इंडोस्पर्म में दो मेल गैमीट होता है, तो मतलब सिक्स प्लस सिक्स प्लस बारह, यही ना होगा, सिक्स सिक्स प्लस बारह, तो ये जाएगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। सिनर्जिड में कितना होगा सिक्स होगा, और पॉलन ग्रेन में कितना होगा बारह होगा। कितने लोग का सही है? अठारह चौबीस सिक्स बारह, अठारह चौबीस हर्ष बर्मन से ये है, ये सही आंसर है। तो पहले का ये हो जाएगा एटीन, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ये हो जाएगा सिक्स, ये हो जाएगा ट्वेल्व। शिव PMT बहुत चिंतित हैं एंटीपोडल को लेकर। एंटीपोडल का कोई काम नहीं है, वह न्यूट्रिशन प्रोवाइड कर देता है, खत्म हो जाता है, डिजेनरेट कर जाता है। और ये बात सही है कि पचास लोग वीडियो देख रहे हैं, लेकिन लाइक केवल उन्नीस लोग किए हैं। इसका मतलब आपको अच्छा नहीं लग रहा है। हो सकता है आपको अच्छा ना, अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करिए ना भाई वीडियो देखते वक्त। चलिए, इस पर, इसी पर हम कुछ क्वेश्चंस लेकर आए हैं, क्वेश्चन को करते हैं। चलिए, पहला क्विज टाइम हो गया, दस पंद्रह मिनट हमारे पास है, पंद्रह मिनट में हम क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन करिए, बताइए। Question number one, unisexuality of flower prevent geitonogamy but not xenogamy, autogamy but not geitonogamy, autogamy and geitonogamy, geitonogamy and xenogamy. First का सोच के बोलिएगा, गलत होने के पूरे चांस हैं।
देखो यूनिसेक्सुअल फ्लावर होगा तो हो सकता है एक फ्लावर मेल सेक्स का होगा, एक फीमेल सेक्स का होगा, तो ऑटोगैमी तो नहीं होगा, लेकिन जिटेनोगैमी को रोक नहीं पाएगा। ऑटोगैमी को रोक सकता है लेकिन बट not जिटेनोगैमी, तो बी आंसर होगा इसका, बी, बी। बहुत लोग गलत कर दिए। Emasculation is practice of, emasculation क्या होता है? Emasculation, what is emasculation? What is emasculation? बिल्कुल removal of anther from flower bud, correct, B answer सही है। Next, the minimum number of meiosis meiotic division required from 100 zygote, 100 zygote बनाने के लिए या 100 ग्रेन ऑफ व्हीट, 100 जाइगोट या ग्रेन ऑफ व्हीट को बनाने के लिए कितने मियोसिस होंगे? ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत पॉपुलर क्वेश्चन है। बिल्कुल सी आंसर होगा, क्योंकि देखो 100 मेल गैमीट चाहिए और 100 फीमेल चाहिए, तब दो जाकर दोनों का फ्यूजन होगा, ये दोनों का फ्यूजन होगा तो 100 जाइगोट बनेगा, ये तो क्लियर है। तो 100 मेल बनाने के लिए 1 से 4 बनता है, 100 मेल बनाने के लिए कितना होगा? 25, 25 मियोसिस होगा, 100 बन जाएगा क्योंकि 1 से 4 बनता है। और 100 फीमेल बनाने के लिए 100 मियोसिस करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि एक मियोसिस से 4 बनता जरूर है लेकिन 3 डिजनरेट कर जाता है ना यार, इसलिए एक ही फंक्शनल होता है ना, इसलिए 100 फीमेल बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, 100 तो 25 मियोसिस और 100 मियोसिस, टोटल मियोसिस कितना हुआ 125। C answer. Suspensor is a part of, ये छोड़ दो, या अगले क्लास में पढ़ाएंगे तो आ जाएगा। हाँ ये बताओ, इन मेज भुट्टा देखे होगे, मेज जो होता है उसमें सिल्की हेयर होता है आगे की तरफ, वो क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर देना है जल्दी से, फटाक से, बहुत जल्दी देना है, जल्दी से देना है भाई, ना टाइम थोड़ी लगता है। बिल्कुल ए होगा, वह लंबा सा स्टाइल होता है। Six, entry of pollen tube through micropyle is called, अभी अभी पढ़ा है। माइक्रोपाइल के थ्रू अगर पॉलन ट्यूब इंटर करता है तो क्या बोलते हैं? पोरोगैमी। क्वेश्चन नंबर सेवन अभी बताया डबल फर्टिलाइजेशन का मतलब क्या है, अभी अभी मैं बताया कुछ देर पहले आपको। What is double fertilization? Fusion of one male nucleus with egg nucleus and fusion of other nucleus is secondary nucleus is known as double fertilization. D answer correct. Process of fusion of male nucleus with egg nucleus, इसको क्या बोलते हैं? अभी अभी बताया मैं। बिल्कुल सिंगैमी बोलते हैं। Correct answer is A. Next, fusion of one male gamete with egg cell and fusion of another with secondary nucleus is known as.
करेक्ट आंसर टेन का बताओ, इसमें मैं टाइम दे देता हूँ, कुछ टाइम वाले चलते हैं। ये टाइम मैं ले आया यहाँ पर और आपको टाइम दे देता हूँ मैं एक मिनट, एक मिनट नहीं और कम दे देता हूँ, चालीस सेकंड। चलो बहुत ज़्यादा टाइम दिया हूँ, सबका आंसर आ जाना चाहिए। अट्ठारह, सत्रह, चलो question number eleven, double fertilization characteristic of. Eleven का ए बिल्कुल, ट्वेल्व का चलो ये बताओ, इसके लिए समय दिया हूँ, ये आपके सामने है, टाइम है, टाइम देखो पच्चीस सेकेंड, चौबीस सेकेंड, तेईस सेकेंड, जल्दी से आंसर देना है। Number of meiotic and mitotic division that occur during the formation पचास एम्ब्रियो सेकेंड, जल्दी से बताओ भाई, बहुत कम लोग आंसर दिए हैं, दो चार दिए हैं तो गलत भी है।
टाइम बीत गया। करेक्ट आंसर इज बी। ठीक है, कैसे? क्योंकि एक एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए पॉलिन मेगा स्पोर चाहिए, मेगा स्पोर मदर सेल में मेगा मियोसिस होता है तो मेगा स्पोर बनता है, तो 50 एम्ब्रियो सैक बनाने के लिए 50 मेगा स्पोर चाहिए और 50 मेगा स्पोर बनाने के लिए 50 मियोसिस होगा, और एक मेगा स्पोर में 3 बार माइटोसिस होती है तो एम्ब्रियो सैक बनता है, तो 50 मेगा स्पोर में 3 बार माइटोसिस होगा तो 150 माइटोसिस। तो correct answer is B. Question number 13. In double fertilization, the second male gamete fuse within secondary nucleus to form the endosperm, gametophyte, embryo, sporophyte. Endosperm हो गया ना, सेकेंडरी न्यूक्लियस से जब मेल गैमेट फ्यूज करता है तो इंडोस्पर्म बनता है। ए आंसर होगा, A answer. Next, fusion product of polar nuclei in male gamete is, question number 14 बताओ जल्दी से। Primary endosperm nucleus, C. Next बताओ, leaf cell of flowering plant 22 chromosome, then the number of chromosome would be. चलो इसका बताओ क्वेश्चन नंबर 15 का जल्दी से आंसर।
अरे भैया लीफ सेल जो होता है बच्चों, लीफ सेल या क्या होता है, डिप्लॉयड होता है ना, तो number of chromosome would be ग्यारह हो जाएगा, और क्या बी होगा करेक्ट। अगला, in mature fertilise ovule N, two N, three N condition respectively are commonly found in. Question number sixteen, जल्दी से, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जल्दी से आंसर दो। तो आज का सफ़र हम लोगों का यहीं रुकेगा, इसके आगे नेक्स्ट क्लास में कल हम, कल तो क्लास नहीं है, मंडे को ही क्लास शायद होगी हमारी, तो अगले क्लास जब भी लगेगी तो उस क्लास में मैं छोड़िएगा मत, उसमें एम्ब्रियो डेवलपमेंट पढ़ाऊंगा मैं। क्या पढ़ाऊंगा? एम्ब्रियो डेवलपमेंट। अब जल्दी खत्म हो जाएगा ये चैप्टर, फिर अगला चैप्टर जो हम स्टार्ट करेंगे जेनेटिक्स स्टार्ट करेंगे। तो एम्ब्रियो डेवलपमेंट अगले क्लास में मैं पढ़ाऊंगा, पढ़ के आइएगा। लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप लोग कमेंट जरूर करिएगा, कमेंट में अगर कोई क्वेश्चंस आप पूछते हो तो भी मैं उसको रिप्लाई करता हूँ, कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है बच्चों, तो स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो, सभी लोग जहाँ भी हो हेल्दी रहो, सुरक्षित रहो, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करो, मास्क लगाओ और लोगों को भी प्रेरित करो, घर में बाकी लोगों को भी केयर करो। तो अगली बार हम फिर मुलाकात होगी, एम्ब्रियो डेवलपमेंट लेकर आऊँगा मैं, पढ़ाऊँगा आपको। तब तक के लिए थैंक यू। क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा।